अब चूंकि ये क्लियर हो ही गया है कि जो पीटी का एग्जाम है या तो दिसंबर 2020 में होगा या फिर जनवरी 2021 में होगा, तो क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए? तो मेरे ख्याल से अभी जो है पूरा फोकस मेंस पे होना चाहिए। एक शिफ्ट में जो है या तो इकोनॉमिक्स या तो साइंस और टेक पढ़िए, क्योंकि दोनों का सिलेबस बहुत वास्ट है और उसको समझने में काफ़ी समय लगेगा। साथ ही साथ बुक में जो है उतना अच्छा नहीं दिया है, तो यूट्यूब और गूगल से कुछ और जो है आपको ऐड करना ही पड़ेगा। प्लस दोनों डायनेमिक सब्जेक्ट हैं, दोनों में मतलब डेली बेसिस पे बदलाव होता है, तो इसलिए आपको इकोनॉमिक्स या फिर साइंस और टेक जो है वो करना मतलब बहुत ज़रूरी है। और एक शिफ्ट में जो है आप एक दिन जो है वो झारखंड पढ़ लीजिए और एक दिन जो है अपना ऑप्शनल पढ़ लीजिए। यानी वीक में ऐसा रख लीजिए कि हम चार दिन जो है वो अपना ऑप्शनल पढ़ेंगे तो तीन दिन जो है वो झारखंड पढ़ेंगे। तो ये बेस्ट स्ट्रेटजी होगा। और फिर जब नोटिफिकेशन आ जाएगी तो कम से कम मान लीजिए अगर दिसंबर में पीटी होगा तो सितंबर अक्टूबर तक आ जाएगी। जब नोटिफिकेशन आ जाएगा तब पूरी तरह से जो है पीटी के लिए लग जाइए। तो मेरे ख्याल से ये बेस्ट स्ट्रेटजी होगी, क्योंकि देखिए पीटी का ना टॉपर नहीं बनना है और दो महीने की पढ़ाई जम के, मतलब एक बेस बना हुआ है तो दो महीने की पढ़ाई जम के पीटी निकालने के लिए सफिशिएंट है। मेन जो है मेंस आंसर राइटिंग है, और जैसे मान लीजिए दिसंबर या जनवरी में पीटी हो जाता है और फिर मई में अगर मेंस होता है तो आप सोचेंगे कि हम पीटी के बाद लगेंगे और मेंस निकाल लेंगे, ये मुमकिन नहीं है, क्योंकि इतना ज़्यादा सिलेबस है, प्लस आपको जो है अपना लैंग्वेज पेपर भी करना है। तो इसीलिए मेरे ख्याल से ये बेस्ट रहेगा कि जब तक अभी नोटिफिकेशन नहीं आता है, मान लीजिए कि अभी अक्टूबर में नोटिफिकेशन आएगा, सितंबर में आएगा या अक्टूबर में आएगा, तो मोटा मोटी दो महीना हम लोग के पास है। पूरा अगस्त हो गया, पूरा सितंबर हो गया, सितंबर के लास्ट में आएगा या फिर अक्टूबर में आएगा नोटिफिकेशन। तो फिर दो महीने जो है मतलब जम के जो है ना मेंस के लिए लग जाइए, मेंस के प्रति ज़्यादा फोकस कीजिए। अगर एग्जाम्पल हंड्रेड परसेंट एफर्ट देना है तो सेवेंटी परसेंट जो है अभी मेंस के लिए दीजिए और थर्टी परसेंट जो है वो पीटी के लिए दीजिए। और मेंस में भी किस पे, इकोनॉमिक्स पे या फिर साइंस एंड टेक पे। हम लोग को ऐसा होना चाहिए कि दो महीना में कम से कम हम लोग इकोनॉमिक्स और साइंस टेक का आधा सिलेबस तो कंप्लीट कर ही देंगे। बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलेगा, बहुत ज़्यादा। और साथ ही साथ जो है वीक में जैसे सात दिन है तो चार दिन जो है अपना लैंग्वेज पेपर देखिए, क्योंकि लैंग्वेज पेपर में नंबर उठाना बहुत मुश्किल काम है, खासकर जो इंग्लिश और हिंदी मीडियम, जो इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज लिए हैं उन लोगों के लिए। तो कम से कम आपको तीन से चार दिन जो है वो देखना ज़रूरी है, और फिर जो है बाकी आप झारखंड देखिए। तो ऐसा स्मार्ट स्टडी के साथ पढ़ाई की जाएगी ना, तो फिर तो क्या JPSC निकलना ही निकलना है, फाइनल सिलेक्शन होना ही होना है।
एक बार फिर से रिपीट करते हैं, चूंकि पीटी का एग्जाम जो है अब उसमें देर होना ही होना है, या तो दिसंबर 2020 या तो जनवरी 2021। तो अभी दो महीने जो है एकदम अच्छे से पूरा फोकस जो है, मतलब ज़्यादा फोकस जो है वो मेंस पे किया जाए। हम देख रहे हैं कि बच्चे बस पीटी के लिए लगे हैं, पीटी के लिए लगे हैं। अरे भाई, पीटी के लिए ना, पीटी में मतलब टॉप नहीं करना है, पीटी बस क्वालिफाई करना है, पीटी का नंबर ऐड नहीं होगा। हाँ, मैं ये मानता हूँ कि पीटी एग्ज़ाम बहुत टफ होगा और मतलब ये भी हो सकता है कि कट ऑफ बहुत हाई जाए, लेकिन उसके लिए ना चार महीना पाँच महीना लगाना ज़रूरी नहीं है। ज़रूरी ये है कि एक शिफ्ट जो है पूरी तरह डिवोट किया जाए मेंस आंसर राइटिंग के लिए, क्योंकि 40 नंबर का क्वेश्चन पूछता है और मेंस के लिए समय कम मिलेगा ना। जैसे मान लीजिए दिसंबर या जनवरी में पीटी हो गया तो मई या जून तक जो है मेंस का एग्जाम हो जाएगा। तो ज़रूरी है कि कम से कम आप आधा नहीं तो कम से कम 40 परसेंट सिलेबस तो पीटी एग्जाम के पहले तक कवर कर ले। उसमें जो है साथ ही साथ जो ऑप्शनल पेपर है उसका भी कम से कम 30-40 परसेंट कर ले, तब जाके जो है सेवन टू नाइन Jpsc में फाइनल सिलेक्शन हो पाएगा। प्लानिंग बहुत ज़रूरी है। जितने भी दोस्तों का फाइनल सिलेक्शन हुआ है उन्होंने एक ही बात कही है कि अमित, मेहनत तो हम लोग सब करते हैं, लेकिन प्लानिंग करके जो मेहनत करने की बात है ना, वो फिर ज़बरदस्त है। और एक नई चीज़ जो कि मैंने भी पहले कभी नहीं की, मैक्सिमम लोग जो है डेली बेसिस पे प्लान करते हैं। या तो जैसे आज जब सोने गए तब कल का प्लान कर लिया, या जब सुबह उठे तो फिर प्लान कर लिया कि हम आज क्या कंप्लीट करेंगे, और फिर उसका कम से कम सेवेंटी परसेंट एट्टी परसेंट वो कंप्लीट कर लेते हैं। तो डेली बेसिस पे जो है प्लान बनाना और उसको कवर करना। हाँ, अब हवा हवाई प्लान भी नहीं बनाना है कि आज जो है ना हम तो मतलब छः चैप्टर कंप्लीट कर लेंगे, अभी दो चैप्टर तो हो नहीं रहा है और छः चैप्टर जो है, तो ऐसा भी जो है हवाबाजी वाला प्लान नहीं बनाना है, ठीक है। और जैसा मैंने पहले भी कहा था, खासकर जो न्यू स्टूडेंट्स हैं, जब फर्स्ट टाइम आप चैप्टर को पढ़ रहे हैं, भले उस चैप्टर को करने में दो से तीन दिन का समय लगे, लेकिन उसको आप अच्छे से कीजिए, क्योंकि जब आप पहली बार अच्छे से समझ के करेंगे और समझने के बाद उसको लिखेंगे तो फिर लॉन्ग टाइम आपके मेमोरी में वो रहेगा, और जब नेक्स्ट टाइम आप उसको रिवाइज करेंगे तो आसानी से रिवीजन हो जाएगा। और एक चीज़, जो भी आप पढ़ते हैं तो सात सात दिन के बाद जो है एक दिन आप रिवीजन कर रखिए। रिवीजन बहुत बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इतने सारे फैक्ट्स हैं, इतना डेटा है, अगर आप बार बार रिवीजन नहीं करेंगे तो फिर मतलब बहुत प्रॉब्लम होगी। तो जो भी सात दिन पढ़िए, आठवें दिन क्या कीजिए, रिवीजन कीजिए, और जो भी पढ़िए उसको लिखिए।
क्वेश्चन बैंक अपने पास रखिए, अरिहंत का मेंस का क्वेश्चन बैंक आता है, ज़बरदस्त है। संदर्भ पब्लिकेशन का बीपीएससी Jpsc का क्वेश्चन बैंक आता है, ज़बरदस्त है। तो उसको टाइम टू टाइम देखते रहिए कि हाँ इकोनॉमिक्स में क्या क्वेश्चन आया है, साइंस एंड टेक में क्या आया है, ज्योग्राफी में क्या आया है, पॉलिटी में क्या आया है, हिस्ट्री में क्या आया है। तो मतलब आपको आइडिया लगे कि कैसा सवाल बन सकता है। और मैं बार बार कह रहा हूं कि कोऑपरेट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ डिस्कस कीजिए, उनको मोटिवेट कीजिए, तो वो भी आपको फिर अपना जो डेटा है या जो नॉलेज है वो शेयर करेंगे। ठीक है, ज्ञान बांटने से बढ़ता है। आप जब टॉपिक्स डिस्कस करेंगे वो आपके लॉन्ग टर्म मेमोरी में रहेगा। तो दोस्तों यही स्ट्रेटजी होनी चाहिए, जम के लग जाइए, क्योंकि कंपटीशन जो है बहुत टफ है और सीट जो है ऐसा नहीं कि हज़ार सीट नहीं आने वाला Jpsc में, चार सौ साढ़े चार सौ ऐसा सीट आएगा। तो इसीलिए बेस्ट परफॉर्मेंस देना है, डेली बेसिस का प्लान बनाना है और 70 से 80 परसेंट जो है उसको कवर करना है। ये चीज़ मुझे भी नहीं पता था, लेकिन जब मैंने धर्मेंद्र से, नीलम मैडम से, कुमार हर्ष से और बाकी लोगों से बात की तो यही पाया कि हाँ, उनके सक्सेस का जो सबसे बड़ा सीक्रेट है वो यही है कि वो लोग डेली बेसिस पे जो है प्लानिंग करते हैं और उसको अचीव करते हैं, फिर एक लॉन्ग टर्म प्लान भी करते हैं, तो उस हिसाब से जो है वो पढ़ाई करते हैं और मतलब कंटिन्यू रहते हैं। ऐसा नहीं कि जैसे एक दिन तो एकदम आप मूड में हैं तो 10 घंटा पढ़ लिए, फिर जो है अरे अब 10 घंटा पढ़ लिए ना, अब 2-3 दिन आराम कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं। 5 से 6 घंटे की पढ़ाई होनी चाहिए डेली बेसिस पे और दिल से। ये नहीं कि पढ़ रहे हैं, खासकर ये नए स्टूडेंट के साथ प्रॉब्लम है कि मोबाइल बगल में रख दिए हैं, व्हाट्सएप इंस्टाग्राम का मैसेज आ रहा है, एक बार उधर देख रहे हैं, एक बार किताब को देख रहे हैं, एक बार उधर देख रहे हैं, एक बार किताब को देख रहे हैं। ऐसे नहीं, डेडिकेशन के साथ पढ़िए। उसके बाद जो है बोलिए कि हम 2 घंटा पढ़ लेंगे, तो जो है आधा घंटा या 1 घंटा जो है व्हाट्सएप इंस्टाग्राम जो आपको चलाना है चलाइए। मतलब कंसंट्रेशन इज़ द की. जितना ज़्यादा कंसंट्रेशन रहेगा उतना जल्दी हम टॉपिक को कवर करेंगे और उतना ही बेनिफिट होगा। साथ ही साथ एक बार और मैंने पहले भी बताया था, एक बार और रिपीट करूंगा कि आपको जो है न्यूज़पेपर पढ़ना, राज्यसभा टीवी देखना बहुत ज़रूरी है। राज्यसभा टीवी के जो राज्यसभा टीवी विशेष हो गया, राज्यसभा टीवी का देश देशांतर प्रोग्राम हो गया, बिग पिक्चर हो गया, ये सब बहुत ज़बरदस्त प्रोग्राम है और करंट अफेयर्स के मुद्दों को बहुत अच्छे से डिस्कस करते हैं। स्टडी आईक्यू भी बहुत अच्छा मतलब टॉपिक डिस्कस करता है, तो आप उसको देखिए। क्योंकि जब अपने आंसर में खासकर इकोनॉमिक्स, साइंस एंड टेक और पॉलिटी में जब आप करंट के मैटर डालेंगे ना, जैसे जो स्टैटिक चीज़ें वो तो सब लोग लिखेगा, और उसमें जब आप करंट का मैटर डालिएगा तो फिर बात ही अलग हो जाएगी। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे डिसइन्वेस्टमेंट ले लीजिए कि वी विनिवेश पूछा तो आप डाले कि हाँ विनिवेश क्या होता है, कब स्टार्ट हुआ, कितने प्रकार का होता है, उससे क्या फ़ायदा है और क्या नुकसान है, इतना तो सब लोग डालेंगे। लेकिन जो लोग करंट अफेयर्स पढ़ते होंगे, करंट से अप टू डेट रहेंगे, वो फिर उसमें ऐड कर देंगे कि हाँ कोविड नाइन्टीन को देखते हुए सरकार ने ये तय किया है कि अब वो स्ट्रेटजिक डिसइन्वेस्टमेंट डिसइन्वेस्टमेंट को, यानी कि राजनीतिक निवेशीकरण को जो है, राजनीतिक विनिवेशीकरण को जो है वो ज़्यादा फोकस करेगी और अब मैक्सिमम जो है सार्वजनिक उपक्रम का जो है डिसइन्वेस्टमेंट होगा। तो ये जो आप एडिशनल पॉइंट्स ऐड करेंगे ना, तो आपको एडिशनल हर क्वेश्चन में दो या तीन मार्क्स जो है आपको एडिशनल मिलेगा, तो ये आपको एज दिलाएगा। तो इसीलिए जैसे मैंने बताया, एक शिफ्ट जो है मेंस को डिवोट कीजिए और अभी फोकस रखिए साइंस, टेक या फिर इकोनॉमिक्स पे। और सात दिन में से जो है चार दिन आप, खासकर जिन्होंने हिंदी लिया है भाई, हिंदी में तो मतलब बैंड बजा, मतलब हिंदी में तो बहुत ही वास्ट सिलेबस है, जिन्होंने हिंदी लिया वो तो कम से कम वीक में चार दिन पढ़िए ही पढ़िए, जो इंग्लिश लिए हैं कम से कम तीन दिन पढ़िए और बाकी का दिन आप झारखंड पढ़िए। झारखंड वही मनीष रंजन से पढ़ना है और क्वेश्चन जो है उड़ान से या फिर स्पर्धा से सॉल्व करना बहुत ज़रूरी है। और एक हफ्ते के बाद आपको रिवीजन करना मैंडेटरी है, क्योंकि जब आप रिवाइज करेंगे तब जाके जो है आपके वो लॉन्ग टर्म मेमोरी में बैठेगा। और चैप्टर्स को अच्छे से पढ़ना है। All the best.